हे भगवान, एक क्यूट, स्वीट, हैंडसम से लड़के को मेरे पास भेज देना, समझ गए ना?
आपका और हमारा कोई खून का रिश्ता भी नहीं, फिर भी आपके लिए, आपके बच्चों के लिए हम दिन रात एक करके मौसम की परवाह किए बिना लड़ते हैं। आप हमारी जिम्मेदारी है।
I love you.
एक मिनट, एक मिनट, ये क्या कर रही हो तुम? हटाना। हम तुम्हारी जान की हिफाजत करने के लिए यहाँ पर हैं। हम तुम्हें कैसे मार सकते हैं? हम वहां तुम्हारे लिए जान की बाजी लगा रहे हैं और तुम यहाँ औरतों को चाकू छुरी दिखा रहे हो। शर्म नहीं आती क्या तुम्हें? डरने वाला ही समझौता की बात करता है, लेकिन मैं किसी से नहीं डरता। तुम लोग हमारी बचाई हुई जानों में से एक हो। हम वहां बॉर्डर पर जान की बाजी लगाते हैं और तुम यहाँ बेहुदा काम करते हो। जिम्मेदारी नहीं है क्या?
अरे बाप रे, ये आर्मी वाला तो ताला लगा रहा है, मैं तो डर गया।
क्या रे, अब वहां बैठकर क्या कर रहा है?
बॉर्डर नहीं है ये, पार्टी ऑफिस है।
आप भी क्यों करते हो? सीधे ट्रांसफर कर दो साले का।
सिस्टम, पुलिस सब हमारे हाथ में है। तुझ पे कोई भी केस डालकर अंदर कर देंगे।
अबे पुलिस और आर्मी में फर्क होता है। तू हमें यहां बैठाकर तू बॉम्ब तैयार कर रहा है।
ठीक है, अगर आप लोग इतना ही पूछ रहे हैं तो मैं आप लोगों को एक कहानी सुनाता हूँ। बंदलपुर नाम के एक गांव में एक दादाजी रहते थे। दादाजी ने एक दिन फसल उगाई थी। एक रात को एक चूहा आकर उनकी सारी फसल को खराब करके चला। दादाजी ने कहा, क्यों बे चूहे, तू मेरी फसल खराब करेगा? उन्होंने एक रात उसे जलाकर मारने का प्लान किया। एक ही रात में सारे चूहे जलकर मौत के घाट उतर गए थे।
इस चूहे और बुड्ढे की कहानी से हमारा क्या लेना देना?
इस कहानी से हम सबका बहुत गहरा संबंध है सर। और ये रहा मेरा चूहा, इसे जिम्मेदार बनाने की मैंने कसम खाई है। अगर कोई भी चूहा इसे बचाने के लिए बीच में आया तो उसे भी मौत के घाट उतार दूंगा मैं। और तुम सब साथ देने वाले 100 चूहे। दादाजी ने तो सिर्फ आग लगाई थी, लेकिन हम तो मिलिट्री वाले हैं, बॉम्ब लगाएंगे। ये बंदूक की गोली की तरह नहीं है जो तुम लोग छुप कर इससे बच जाओगे। अगर कोई भी हिला तो वायर खींच दूंगा। ये बॉम्ब है सर, फट के चार हो जाओगे।
5 मिनट का टाइमर लगाया है, 4 मिनट बात करना चाहता हूं। इज्जत से सुनोगे तो डिफ्यूज करके निकल जाऊंगा।
जल्दी से बोल बेटा, जल्दी से बोल।
मैंने गूगल पर जाकर इंडियन पॉलिटिकल स्कैम्स ऐसा टाइप किया तो फिर पता है उसके बाद मुझे क्या मिला कि हमारे पॉलिटिशियंस ने 20 साल के अंदर अंदर हमसे 20 लाख रुपए लूट लिए हैं। टाइप करने पे सारा चिट्ठा आएगा। अरे क्या हुआ, इतना अमाउंट देख के तो मैं खुद शॉक हो गया। लेकिन आप लोग सब भूल गए, लेकिन गूगल नहीं भूला है। अगर स्कैम की हुई रकम में से 0.001% भी हम हमारे देश की ग्राउंड लेवल प्रॉब्लम्स को ठीक करने में भी इस्तेमाल करेंगे तो फॉर एग्जांपल जापान में अगर आप अपनी बेटी को पढ़ा नहीं सकते तो वो लोग 3 साल तक की पढ़ाई फ्री देते हैं, वो भी सिर्फ एक लड़की के लिए। लेकिन हमारे देश में तो पढ़ाई के नाम पे कुछ और ही चलता है। चाइना में अगर कोई कोरोना वायरस का पेशेंट मिलता है तो 1 घंटे के अंदर ट्रीटमेंट होता है, लेकिन हमारे देश में डॉक्टर आएंगे, पैसे लेंगे, चेकअप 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 करके बिल बनाएंगे और बच्चे की वहीं पर जान निकल जाएगी। हर चीज को धंधा बना रखा है। टॉयलेट जैसी बेसिक फैसिलिटीज भी नहीं प्रोवाइड कर पाते साले तुम लोग। कब सुधरोगे तुम्हारी? हमारे पीने वाले पानी से लेकर चलने वाले रोडों तक और ट्रीटमेंट करवाने वाले हॉस्पिटल से बच्चों की मौत तक के यहां पर मौजूद कमीनों ने पैसे कमाए हैं या नहीं? और उसे लेने के बाद तुम लोग आराम से ये कहते हो कि ये सब तो हमने तुम्हारे लिए किया, ये सब तुम्हारे वेलफेयर के लिए है। इस देश का हर नागरिक अपना आधार कार्ड और पैन कार्ड बनवाता है, फिर उससे अपना बैंक अकाउंट लिंक करता है। इसी रूम में बैठकर कॉफी पीकर तुम लोग सब कुछ मिनट टू मिनट ट्रैक करते हो, ठीक है, फाइनेंशियल ट्रांसपेरेंसी। और हर साल जो हम लोग तुम्हें करोड़ों रुपया टैक्स देते हैं, उन पैसों में से जो तुम लोग बजट की झूठी पिक्चर दिखाते हो, उस पिक्चर को मॉनिटर करने का हक हमें नहीं है क्या सर? क्यों, गवर्नमेंट का पैन कार्ड आधार कार्ड हम नहीं देख सकते? हम भी सुबह सुबह लुंगी पहन के कॉफी पीते पीते मोबाइल पे सारे तुम्हारे ट्रांजैक्शन देखना चाहते हैं। तुम्हारी भी योजनाओं का एक अकाउंट बनाओ, सारे पैन कार्ड आधार कार्ड हमें, सिर्फ तुम ही हमारे अकाउंट देख सकते हो। अगर हमने तुम्हारे अकाउंट देख लिए तो तुम खाओगे क्या? तुम लोग चाहे जितने भी गुनाह कर लो, तुम लोग चाहे कितने भी कांड कर लो, लेकिन हम लोग बिना किसी स्वार्थ के तुम्हारे लिए और तुम्हारी फैमिली के लिए बॉर्डर पे गन लेके खड़े रहते हैं।